अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि Poetry Recitation कैसे की जाए और ये क्यों ज़रूरी है बच्चों के लिए, ये क्यों ज़रूरी है उनके लिए कि वो समझ सकें कि पोइट ने क्या कहा है और पोएम्स के अंदर क्या चीज़ें मौजूद हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये आती है कि बच्चों को ज़रूर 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 ऑडियंस की ज़रूरत है अगर वो पोइट्री ख़ुद लिखना शुरू हो गए हैं, जो कि definitely part of the teaching learning process भी है और करिकुलम भी है, कि ना सिर्फ उसको रीड आउट करेंगे, लिसन करेंगे, उन्हीं पोएम्स को लिखेंगे, बल्कि अपनी पोएम्स खुद भी बनाकर लिखेंगे। सो, बच्चों की चाहे पोएम्स आप उसको ड्रामाटाइज करके दिखाएं, चाहे बच्चे उसको वो खुद पढ़ें, चाहे आप उसको फिल्म करें, उसकी रिकॉर्डिंग करें या उसको एनिमेटेड फॉर्म के अंदर ले आएँ। It is actually give children opportunity to reach a wider audience और sense of purpose of their writing. उनको अप्रिसिएशन मिलती है, उनको ये एहसास होता है कि जो उन्होंने लिखा है बहुत से लोग उन्हें सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं और उनके मीनिंग तक पहुंच रहे हैं। सो, इसके लिए हम क्या तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं? एक तरीका है कि हम रेसिटेशन कंपटीशन भी करवा सकते हैं, जिसके लिए हमें समझने की ज़रूरत है कि poetry is an oral form और it need speaker and listener both. जब हम पोइट्री को ज़ोर से पढ़ते हैं और रेसिटेशन करते हैं तो सिर्फ हम दीवारों को तो नहीं सुनाते, डेफिनेटली वहाँ कोई सुनने वाला बैठा होता है और हमारा कनेक्शन, एक एसोसिएशन बनता है via the poem we are reciting with the listener. So that's how we come close together in meaning making, in connections. So that is very very important. तो हमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब हम बच्चों को किसी कंपटीशन में डाल रहे होते हैं, जहाँ चाहे वो अपनी नज़में बनाई हुई पढ़ें या वो कोई और नज़मों को आप आवाज़ बुलंद पढ़ना चाहते हैं, तो आप बच्चों को ये भी इंकरेज कर सकते हैं कि वो अपनी माँ बोली ज़बान की नज़में भी लेकर आएँ, जिसके थ्रू आपकी एक हेरिटेज की वैरायटी आपके कंपटीशन में, आपकी क्लासरूम में नज़र आएगी कि आपके अपने मुल्क की कितनी वैरायटी ऑफ लैंग्वेजेस हैं और उसमें कितनी खूबसूरत शायरी है और उसको कितने अच्छे तरीके से पढ़ा जा सकता है। और क्या किया जा सकता है, एक बहुत अच्छा Event ऑर्गेनाइज़ किया जा सकता है कंपटीशन के लिए, चाहे वो क्लासरूम के अंदर हो, चाहे वो असेंबली में हो या आप उसको Event हॉल में ले जाएं, लेकिन जो भी Event हो उसके अंदर एक ऐसा स्पेस होना बहुत ज़रूरी है जिसमें से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, रिसाइटर और जजेस हैं, वो तमाम ऑडियंस को नज़र आएँ। बच्चों को जो है जब आप फर्स्ट टाइम माइक्रोफोन देते हैं तो it is good कि आप उनको पहले रिहर्सल करा लें और आप हर बच्चे को चार से पाँच मिनट दे सकते हैं कि वो अपनी लिखी हुई पोएम को रिसाइट करे, या अगर वो सिंपल रेसिटेशन कंपटीशन है तो जो उसने पोएम चूज़ की है वो उसको भी रिसाइट कर सकता है। तो अब हमने देखना है कि आप बच्चों को तो सिखाने जा रहे हैं कि आपने पोएम रिसाइट कैसे करनी है, but what you should know as a teacher और as a appreciator of art and poetry and literature कि आपको खुद कैसे पोएम रिसाइट करनी चाहिए।
Poetry is a visual form of writing. So सबसे पहले जब आपके सामने नज़म आती है आप उसको देखें, क्योंकि ये विजुअल फॉर्म है राइटिंग की। जब आप, आप नज़म को देखते हैं तो कम अज़ कम आपको दो चीज़ें पता चल जाती हैं, क्या ये फॉर्मल पोएम है या ये फ्री वर्स पोएम है। सो फॉर्मल पोएम कैसी होती है? फॉर्मल पोएम के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जो उसकी लाइंस होती हैं उनकी लेंथ बराबर होती है, जो उसके स्टैंजाज होते हैं और जो उसका स्ट्रक्चर रिदम होता है वो आपस में बहुत मैच होता है और उसके अंदर एक राइम मौजूद होती है। उसकी जो लैंग्वेज होती है उसके अंदर जो ज़बान यूज़ होती है, जैसे गज़लों के अंदर वो आम ज़बान नहीं होती जो हम अपनी आम ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, और कई दफ़ा उसका मीनिंग इतना आसानी से आपको समझ नहीं आता। It has very deep meaning. जब हम फ्री वर्स पोइट्री लेते हैं या जिसको हम आज़ाद नज़में कहते हैं, वो अनस्ट्रक्चर्ड होती हैं और उनके जो स्टेंजा और लाइनें होती हैं उनकी लेंथ बराबर नहीं होती। ज़रूरी नहीं है कि दो स्टेंजास के दरमियान या वर्सेस के दरमियान एक स्पेसिफिक रिदम मौजूद हो। सो, आपकी ये एवरीडे लैंग्वेज के साथ भी मैच करती है। आप ये भी देखते हैं कि पोएम लंबी है या छोटी है। अगर लंबी पोएम होगी तो उसके अंदर ज़रूर कोई प्लॉट होगा, मैसेज होगी, कोई इंपॉर्टेंट एंडिंग मौजूद होगी। तो we need to check it out, देखते ही पोएम को किस पोएम के अंदर क्या है। सेकेंड स्टेप जो है, read it out aloud. आप उसको बाआवाज़ बुलंद पढ़ें। Most poems are written with lots of interesting sounds. Free verse poetry जो है मोस्ट ऑफ द टाइम एक ऐसी पोइट्री होती है जो कि आपकी एक फॉर्मल ग्रामर जो रिटन में इस्तेमाल होती है उसको इस्तेमाल नहीं करती, वो ऐसी ग्रामर को इस्तेमाल करती है जो हम इनफॉर्मली बोल रहे होते हैं। तो इट इज़ गुड कि आप उसे बाआवाज़ बुलंद पढ़ें और देखें कि वो पोएम क्या है। So read it in your normal conversation voice. जब भी आप कोई नज़म पढ़ें तो आप उसको आम आवाज़ में पढ़ें, उसको ड्रामाटाइज ना करें। अमूमन जो आप आम कन्वर्सेशन स्टाइल में नज़म पढ़ते हैं वो बेहतर तौर पे समझ आती है। सो, आपने नज़म की स्टैंजा को कहाँ रोकना है, जहाँ पंक्चुएशन आए, जहाँ लाइन ख़त्म हो रही है वहाँ नहीं रोकना। सो, इससे हमें ये पता चलता है कि शायर इनडायरेक्टली साउंड्स में और रिदम में क्या इंटरेस्टिंग मैसेज देने जा रहा है। सो, कैसे पता चलता है? अगर आप उसे पंक्चुएशन पे ख़त्म करते हैं। Enjoy any special sound tricks. वो राइम्स भी हो सकती हैं, वो अल्टरेशंस भी हो सकती हैं, रेपिटिशंस भी हो सकती हैं, वो रिदम भी हो सकती हैं। तो हमें बुनियादी तौर पे जब हम नज़म को पढ़ते हैं बार बार तो हमें उसको ये देखना पड़ता है कि उसके अंदर कौन सी ऐसी साउंड ट्रिक्स हैं जो पोइट ने जानबूझ के रखी हैं। बुनियादी तौर पर उन साउंड ट्रिक को एम्फसाइज करने का मकसद ये होता है कि वो पोएम का सबसे अहम हिस्सा है। सो, आप पोएम को मुख्तलिफ़ तरीके से रीड आउट कर सकते हैं, बाआवाज़ बुलंद भी कर सकते हैं, आप उसको खामोशी से अपने दिमाग में भी कर सकते हैं, मुख्तलिफ़ टाइम में भी कर सकते हैं। पोएम आपको मुख्तलिफ़ तरीके से अब मुख्तलिफ़ मैसेजेस इस तरह कन्वे करेगी और आपको समझ आएगी what is written over there. Understand poetic language कि शायर ने वो लैंग्वेज जो इस्तेमाल की है वो क्यों की है, उसमें जो इमेजिनरी है वो क्या है, आ, उसके अंदर जो मेटाफॉर इस्तेमाल हुए हैं वो क्या हैं, और आप उनको एक्चुअली विजुअलाइज करने की कोशिश करें।
आप ये चेक करें कि क्या उसके अंदर कोई अनफेमिलियर वर्ड्स तो नहीं है जिसको आप नहीं जानते, कोई सरप्राइजिंग पंक्चुएशन तो नहीं है जिसको आप नहीं जानते, या जब आप उस तरीके से, उस पंक्चुएशन के तरीके से उसको पढ़ते हैं तो क्या उसके अंदर कोई अजीब व गरीब मीनिंग तो नहीं निकलता जो सीधा पढ़ने से नहीं समझ आ रहा। पोइट्री को विजुअलाइज करें जब आप उसे पढ़ रहे हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट विजुअलाइजेशन है कि जब आप ये पढ़ रहे हैं कि आ, तुम्हारी आ, मुस्कुराहट जो है वो चांद की तरह है, so visualize it in your imagination, ताकि आप उसको फील कर सकें, आप उसके अंदर जो इमेजेस हैं उसको फील कर सकें कि अगर उसमें आपको कोई साउंड का मेटाफोर दिया जा रहा है, कोई स्मेल का, कोई टेस्ट का, कोई साइट का, तो विजुअलाइज इन योर माइंड ताकि वो आप उसकी लय में उतर सकें। If the poet is playing with sound और पंक्चुएशन, उसको बावाज़ बुलंद पढ़ें, बार बार पढ़ें और उसके अंदर देखें कि क्या एक्स्ट्रा मीनिंग फाइंड आउट हो रहा है मुझे डिफरेंट तरीके से पढ़ने से। सो, हमें ये इंपॉर्टेंट है समझना कि जो हमारी पोइटिक लैंग्वेज है, आज जिस पोएम को भी आप पढ़ने जा रहे हैं उसके अंदर क्या मैसेज है, वो ओवरऑल पोएम को क्या दे रहा है। सो uh, ये सवालात आपके सामने उठते हैं। Do they help you understand what happening in the poem in a different way? Do they affect how poem makes you feel happy, sad, excited or something else? Do they make you notice things about the world जो इससे पहले आपने कभी नोटिस नहीं किए? तो जब आप पोएम को बावाज़ बुलंद पढ़ते हैं और उसके एलिमेंट्स जो उसके अंदर आ, उसकी जो लैंग्वेज है उसको विजुअलाइज करते हैं, तो पोएम आपको कहीं और ले जाती है और किसी और लेवल पे समझाती है।